क्या आपकी भी मार्केट जैसी nankhatai खाने की इच्छा हो रही है, पर मार्केट से क्यों लाना जब आप उसको अपने घर पे ही बना सकते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं इस nankhatai को, जो कि बहुत ही आसानी से घर पर बनकर तैयार हो जाती है। नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे चैनल Kusum ki rasoi पर। तो यहाँ nankhatai बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल के अंदर मैंने डाला है शुद्ध देसी घी। आप यहाँ पे बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हम ले लेंगे लगभग तीन बड़े चम्मच। फिर इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे चीनी, जिसको मैंने मिक्सी के अंदर अच्छे से पीस लिया था। और दोस्तों इस रेसिपी को पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं बताने वाली हूँ इसके अंदर एक खास टिप जो कि आपको इस nankhatai को बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। चीनी डालने के बाद विस्कर की मदद से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक कि बहुत ही अच्छे से मिक्स ना हो जाए। इसको करने में आपको थोड़ा सा टाइम लगता है और साथ ही में मेहनत भी लगती है, पर जब धीरे धीरे आप इसको करते जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि दोनों मिक्स होकर एकदम हल्का हो चुके हैं और साथ ही में थोड़ा सा स्टिफ भी हो गया है। इसको बढ़िया से चला लेने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे दो पिंच बेकिंग सोडा। फिर उसी के साथ हम डालेंगे एक चुटकी जितना नमक। मैं यहाँ पे पिसा हुआ नमक इस्तेमाल करी हूँ जो कि आसानी से घुल जाएगा। और इन दोनों को डाल लेने के बाद अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कटोरी जितना मैदा। और फिर हमने जितना मैदा डाले हैं उससे आधा हम डालेंगे यहाँ पे बेसन। और जितना हमने इसमें बेसन डाला है उससे हमें आधी कटोरी जितना सूजी डालना है। और यहाँ पे हमें बारीक सूजी का इस्तेमाल करना है। और आप इसको धीरे धीरे अपने हाथों से जब मिलाते जाएंगे तो ये बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाएगा और बहुत ही परफेक्ट सा डो बनने लगेगा। फिर अपनी हाथों की सहायता से हम इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और इसका बहुत ही सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेंगे। और दोस्तों इस nankhatai को बनाना इतना ज़्यादा आसान है कि एक बार बना लेने के बाद आप इसको दोबारा खरीदेंगे ही नहीं, हर बार अपने घर पे ही बनाएंगे। और साथ ही इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़िया होता है और ये बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत अच्छा लगता है। और लीजिए हमारा डो बनकर यहाँ पर तैयार हो गया है और जब आप इसको तोड़ेंगे तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा। और अब इस डो में से हम थोड़ा सा पोर्शन निकालेंगे और अपनी हथेलियों में इसको हल्के हाथों से दबाते जाएंगे। यहाँ पे साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा रख सकते हैं। और फिर हल्के हाथों से घुमाते हुए हमें इसको लड्डू का शेप दे देना है और फिर ऐसे ही करके हम अपने सारे nankhatai को बनाकर तैयार कर लेंगे। और वैसे दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और देखिए हमने ऐसे ही करते करते अपनी सारी नानखटाइयों को बनाकर रेडी कर लिया है और ये दिखने में भी कितनी ज़्यादा स्मूथ और सॉफ्ट लग रही है। तो अब बारी है इनको बेक करने की। तो एक थाली के ऊपर मैंने लगा दिया है बटर पेपर और उसके ऊपर हमने रख दिया है अपनी सारी नानखटाइयों को। ऐसा करने से हमारी nankhatai जो है वो थाली से बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी और साथ ही में एकदम आराम से निकल जाएगी। और उसको बेक करने से पहले हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इस्तेमाल कर रही हूँ पिस्ता का और उसको हम थोड़े से इसके सेंटर पर लगा देंगे, जिससे ये दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। तो इसको कंप्लीट करने के बाद अब चलिए इसको बेक करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बेक करने के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ एक कढ़ाई का, जिसके अंदर मैंने नमक डालकर उसके ऊपर स्टैंड रख लिया था और फिर हमारी थाली को उसके अंदर डाल देंगे। और आखिर में इसको ढककर हम एकदम लो फ्लेम पे इसको बीस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। और दूसरे तरीके से बनाने के लिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ एयर फ्रायर का। तो इसके नीचे भी मैंने बटर पेपर लगा दिया है और फिर रख दिया है अपनी nankhatai को। और इसको हम सेट कर देंगे वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस के ऊपर बीस मिनट के लिए। और यहाँ पे हमें हमारी nankhatai को धीमी आंच पर देर तक के लिए पकाना है। एंड फिर जब आप इसको बीस मिनट बाद आप चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसके बीच में बहुत ही बढ़िया तरीके से क्रैक आ गया है। इसका मतलब है कि अच्छे से पक चुकी है। एंड इसको आप जब निकालेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होगी, पर धीरे धीरे जब ये ठंडी होती जाएगी तब ये हार्ड हो जाएगी।
और यहाँ पे जो nankhatai हमने कढ़ाई में बनाई थी उसके नीचे बहुत ही प्यारा सा ब्राउन कलर आ गया है और हमारी दोनों तरीके से बनाई हुई nankhatai एकदम परफेक्ट बन चुकी है। तो लीजिए, बड़ी आसानी से और कम मेहनत में हमने बना ली मार्केट जैसी nankhatai घर पे ही, और ये स्वाद में भी मार्केट वाली से कम नहीं है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और देखिए, जो मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ वो कितने बढ़िया तरीके से टूट गई है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को ढेर सारा लाइक करिएगा। तो मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।
Thanks for watching.